अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग सब खैरियत से होंगे और मैं हूँ शगुफ्ता अली और एक और एक्साइटिंग tutorial के साथ इलस्ट्रेशन के आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सो आज हम लोग जो कवर अप करने जा रहे हैं, ऑब्जेक्ट की मेन्यू के अंदर हमारे पास टेक्स्ट रैपिंग का एक ऑप्शन है जो बहुत ही अच्छा है कि जिस तरीके से हम टेक्स्ट को एक इमेज के अकॉर्डिंग या मल्टी इमेज के अकॉर्डिंग किस तरह से रैप कर सकते हैं। इस तरीके से प्रीवियस लेक्चर मैंने एनवलप डिस्टोर्ट का बनाया था, जिसमें मैंने make with wrap, make with mesh और मेक विद टॉप ऑब्जेक्ट को कॉप अप किया था। सो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आई बटन के लिंक में उसका लिंक है। सो काइंडली आप जाके देखें ताकि आपको related to your project information मिल सके। सो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर को, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर मैं एक बैकग्राउंड ले लेती हूँ। Then सबको पता है कि इलस्ट्रेशन के अंदर बैकग्राउंड के बगैर आप काम नहीं कर सकते। सो कोशिश करें कि जब भी आप काम करें इलस्ट्रेशन के अंदर आप पहले बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड लेने के बाद इसका फिल बंद कर देती हूँ मैं, और सॉरी फिल मुझे एक्टिव करना है, मैं इसकी आउटलाइन को क्लोज़ कर दूँगी। Background colour is white, black sorry, and okay, ठीक है जी। सो आउटलाइन को भी बंद कर देते हैं और कैनवस को बराबर कर देते हैं। ये काम करने के बाद ऑल्टर, सो इसी के साथ इस लेयर को आप लॉक कर लें, control to the shortcut key, okay. अब लॉक करने के बाद मैं यहाँ पर एक सर्टन ऑब्जेक्ट कॉल कर लेती हूँ। ऑब्जेक्ट याद रखिएगा PNG format में होना चाहिए, मतलब उस ऑब्जेक्ट का बैकग्राउंड नहीं होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल माइनस से इस ऑब्जेक्ट को अपने ही कैनवस के ऊपर लेके जाती हूँ, आर्टबोर्ड के ऊपर, और मैंने इसको यहाँ से यहाँ ड्रॉप किया। PNG format में मैंने इसलिए कहा ताकि आपको रैपिंग क्लियरली समझ में आ सके। So then resize it.
कंट्रोल प्लस से जूम कर लें। ये काम करने के बाद अब मुझे रैंडम टेक्स्ट चाहिए। फ़िलहाल आपके पास अगर टेक्स्ट है तो आप लिख सकते हैं। फ़िलहाल मैं रैंडमली टेक्स्ट ले रही हूँ जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास टेक्स्ट टूल के अंदर अवेलेबल होता है। Then I change the colour of my text. Okay, ये काम करने के बाद अब आपने जो बैक पे आपके पिक्चर है, जो ऑब्जेक्ट है आपका, उस ऑब्जेक्ट को या आप सिंपल टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करें और इसको ट्रांसफॉर्म करके, सॉरी अरेंज करके सेंड बैकवर्ड भेज दें, तो ये जो ऑब्जेक्ट है आपका ये फ्रंट पर आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप कंट्रोल से सेलेक्ट करें दोनों ऑब्जेक्ट्स को एंड आप ऑब्जेक्ट्स पे जाके वहाँ पर टेक्स्ट रैप है और मेक कर देंगे जैसे ही, और ओके करेंगे तो आपका प्रॉपर वे में अगर आप देखें तो आपकी टेक्स्ट के साथ पिक्चर एडजस्टेबल हो चुकी है। इसी के साथ प्रॉपर्टीज़ के अंदर अगर आप जस्टिफाई करना चाहें टेक्स्ट को तो भी आप कर सकते हैं। टेक्स्ट अलाइनमेंट के ऊपर वर्क करना चाहें तो भी आप कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप ऑब्जेक्ट के अंदर किसी, अच्छा ये नहीं कि एक दफ़ा बना दिया है किसी ऑब्जेक्ट को, अगर आप कहीं पर टू एंड फ्रो मूव करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका रैप जो है वो टेक्स्ट वहाँ से हटना शुरू हो जाएगा। सो I hope आपको आज का लेक्चर क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा टेक्स्ट रैप ऑप्शंस भी हैं, ऑफसेट्स हैं। अगर आप ऑफसेट्स बढ़ाना चाहें तो आप ऑफसेट्स बढ़ा सकते हैं अपनी ऑब्जेक्ट के। So if you have any query बिल्कुल आप पूछ सकते हैं, और वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।